Hello friends, दोस्तों स्वागत है आपका हमारे YouTube channel allvgfx पर। दोस्तों आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ Import External Source के बारे में कि Import External Source क्या होता है। Import External Source होता है आपका जैसे कि pen drive, hard disk, external hard disk आदि। तो यानी कि जैसे कि मेरे पास में अपनी पेन ड्राइव में कुछ चीज़ें हैं, ये आपकी पेन ड्राइव आ गई है, यहाँ से भी आप डायरेक्ट ओपन कर सकते हैं पेन ड्राइव को, ठीक है। और यहाँ पे जाएं तो यहाँ से भी आप डायरेक्ट पेन ड्राइव को ओपन कर सकते हैं। तो यहाँ से आपने क्या करना है, अगर किसी भी फुटेज को आप इंपोर्ट करना चाहते हैं तो सीधा यहाँ पे जाइए और जो आपकी पेन ड्राइव है और उसके अंदर किसी भी फुटेज को आप इंपोर्ट यहाँ से उठा सकते हैं अगर आप उठाना चाहते हैं। नॉर्मली तो हमारा काम यही रहता है कि हम किसी भी जगह से उठा लें फुटेज को, पेन ड्राइव में कई लोग लेके आते हैं, है ना। और ये जैसे हम इसको ले लिया, ये देखिए ये हमारा पेन ड्राइव के थ्रू है, है ना। इसको हमने यहाँ पे लगा देते हैं, ये इस पॉइंट पे, ये देखिए ये आपका टाइमलाइन पे हमने इस तरह से रख दिया है, है ना। तो इस पॉइंट को भी हम चाहें तो यहाँ पे रख सकते हैं। तो ये भी एक तरह से आपका एक्सटर्नल सोर्स होता है जिसके द्वारा हम किसी भी चीज़ को इंपोर्ट कर सकते हैं एक्सटर्नल रूप से। तो आगे मैं आपको बताऊंगा कुछ और नई कमांड के बारे में। So please keep watching my tutorial on the YouTube channel.